ओम जननीम सारदाम देवीम रामक्रिष्णम जगत्गुरुम् पादपद्मे तयो शृत्वा प्रणमामी मुहर्मुहुम् नम श्री अतिराजाय विवेकानन्द सूरय सच्चित सुखस्वरूपाय स्वामिनेतापहारिने गुरुब्रम्हा गुरुरुविष्णम गुरुर्देवो महेश्वरह गुरुस्साक्षात्परब्रम्हां तस्मै श्री गुरवे नमहां नारदिया कलवभ मोक्षो पायो ह्यनुत्तम् इत्तम् ये नोबदिष्टम्तम् रामकृष्णम् नमाम्यहं नारद भक्ति सूत्र का अध्येन कर रहे हैं लोग और पराभक्ति उसके बारे में बताने के बाद पराभक्ति पाने के लिए कई साधनाओं के बारे में मतलब गवणी भक्ति उसके कुछ साधनाओं के बारे में नारद जी हमें कह रहे हैं उक्युरूप से हमने पिछले क्लास में हमने देखा है वहाँ पर कहते हैं वादो नावलम् यह बाहुल्य अवकाशत्वात अनियत अत्वाच्च्च और इस भाव से वो कहते हैं वाद को वाद विवाद में मत ये करना चुँकि समय व्यर्त बीड जाता है इस दुनिया इस जन्म में भगवान के साक्षात कर होगा या नी वही समसंदे है ऐसे परिष्टिती में जब हम वाद विवाद में लग जाएंगे भगवान है या नहीं बहुत सारे लोग है ना जो हमारे सोच के विरुद है हम जो भी मतलब सोचते हैं उसके विरुद है ऐसे लोग आके हमें भटकाने के लिए कोशिश करेंगे ये तो दुनिया है अब ऐसे लोगों के साथ व्यर्थ वाद विवाद करना अनावश्यक है क्योंकि वाद विवाद से किसी को भगवान के बारे में शुरद्धा और ये सब जगाना मुश्किल है ये अपने अंदर की बात हर एक को अंदर से समझना होगा इसलिए यहां कहते हैं नारच जी ये कहते हैं कि वादो नावलम्ब्या बाहुल्य आवकाशत बात अलग-अलग सोच होता है भगवान के बारे में और इनसान का भी कही लोग भगवान है बोलते है कही लोग बोलते है भगवान नहीं है अलग-अलग सोच रहता है अनिये तत्वाच्चा क्या नतीजा क्या निकलेगा वादो विवाद का वो भी पता ने इसलिए वादो न अवलंब्या और आज का जो सूत्र जो है उसमें ये कहते हैं भक्ति शास्त्रानी मननी यानी तद उद्बोध का कर्मानी कर्णी यानी सूत्र नमबर 76 भक्ति शास्त्रानी मननी यानी तद उद्बोध का कर्मानी कर्णी यानी नारज जी ये कहते हैं भक्ति शास्त्रों का मनन करना चाहिए और तद उद्गोध का कर्मानी करनी यानी भक्ति वर्धक कर्मों को करते रहना चाहिए भक्ति का वृद्धी जिस कर्म से होता है वो इसे कर्म को करते रहना चाहिए अब इसको क्यों नारज नहीं बताया यहां पर दो कारणी एक पिछले सुत्र में वादो न अवलम्ब्याव वाद मतलब यह नहीं शास्त्र चर्चा नहीं करना चाहिए हमने पिछले इसमें सुत्र में जो इनको यह करते हुई यह भी बताया कि जब गुरू शिष्षी के पास जाते हैं शास्त्र में स्पस्टूप से बताया कैसे शिक्षा लेंगे गुरू से तद्विद्धी प्रणिपादेन परिप्रश्णियन जो गुरू के पास जो शिष्षी जाते हैं गुरू से प्रश्ण करते हैं इसके लिए नहीं कि शिश गुरु के ज्यान कीतना है उसको परिक्षा करने के लिए उनसे ज्यान प्राप्ति के लिए भगवान के मार्ग में आगे जाना है भक्ति मार्ग में आगे बढ़ना है इसलिए गुरु से प्रश्ण करते उसको क्या कहते हैं परिप्रश्ण ग्यान क पाने की इच्छा से जो प्रश्ण करते हैं उसको परिप्रश्ण बोलते हैं उससे कोई हानी नहीं है इसका मतलब क्या हुआ हमें ये जानना जरूरी है एक गुरुमुक से और शास्त्रों द्वारा शास्त्रों द्वारा इसको जानना बहुत जरूरी है इस कारण से भक्ति श आस्त्रानी मननी यानी भक्ति शास्त्रों को मनन करना होगा मनन करना चाहिए भक्ति शास्त्र भक्ति जिस शास्त्र से भक्ति वर्धित होता है ऐसे शास्त्र को मनन करना होगा भक्ति वर्धित करने वाले शास्त्र उसको मनन करना होगा तद उद्वोध का कर्मानी करनी याने मतलब भक्ती जिससे वर्दित हो ऐसे कर्मों को करना पड़ेगा। दो बातें यहां का गए एक मनन करन शास्त्र को मनन करन आपर दूसरे कर्म करना कैसे कर्म करना जिसे भक्ती वृध्य हो। जिस कर्म से भक्ति उर्द्धी हो यह गवणी भक्त मतलब प्राथमिक हंत में जो भक्त जो है थोड़ा सा भगवान में विश्वास है उसको बढ़ाने के लिए यह बहुत जरूरी है यह बहुत आवश्यक है क्यों आवश्यक है वेसे तो यह किसके लिए बताया गया है यह ग थोड़ा विश्वास हुआ है और भगवान में थोड़ा भक्ति है भगवान के प्रार्थना करते हैं ध्यान करने के लिए कोशिश करते हैं उनके नाम जब करते हैं यह सब करने के लिए जो कोशिश करते हैं इसे गवणी भक्तों के लिए उन्होंने नारज जिने यह और धन्धन करने के लिये बक्ति का वड़ावा के लिए जैसे यह गोणी भक्ति पराब्भक्ति में परिवर्तित हो इसके लिए उन्होंने यह मार्म बद Century Bokti शास्त्राणि माननियाद अशास्त्र शास्त्र मतलब क्या है zwar English इकलीश में बताना चाहिए तो साइंस, साइंस आफ भक्ति, ये भक्ति अपने आप में एक शास्त्र है, उसको क्या करना चाहिए, माननी यानी, दूसरा अर्थ क्या है, भक्ति संबंधित, शास्त्र, मतलब ग्रंथ, जो जितरा भी है, उसको माननी यानी, मनन करना चाहिए, होता है पढ़ना चाहिए या नहीं आराज जी एक करने के लिए कोशिश करेंगे यहां पर नारजी केते हैं भक्ति शास्त्रों का विचार एवंग भक्ति वर्दक कर्मों को करते रहना चाहिए भक्ति शास्त्रानी मननी यानी तद उद्वोध का कर्मानी करनी यानी पहले व्यर्थ तर्क करना निशिद्ध है ये बात पता है उन्हें व्यर्थ तर्क करना निशिद्ध है वादो ना अवलंब्या किन्तु शास्त्र के सिध्धान्तों पर विचार करना भक्ति लाव के लिए सहायक है वो बात यहां बता रहे हैं व्यर्थ तर्क नहीं करना ठीक हैं फिर शास्त्र पढ़के अना लोग अर्जन के लिए और उसी के साथ-साथ भक्ती हो उसका वर्धन हो हमारे मन में इस उद्देश से शास्त्र का अध्यान करना चाहिए लेकिन इस दुनिया में ऐसे लोग भी देखने के लिए मिलते हैं जो सिर्फ शास्त्र अध्यान करके उसी विशे पर वाद विवाद करते रहेंगे उसमें ही उसको आनन्द मिलता है मुझे बहुत ज्यान है वो देखने दिखाने के लिए इसलिए भक्त सिर्फ भक्त को क्या करेंगे भक्त शास्त्र का अध्यान करेंगे वाद विवाद के लिए नहीं है तरक व्यर्थ तरक के लिए नहीं है ज्यान का अर्जन करने के लिए इसलिए यहां कहते हैं किन्तो शांस्त्र के सिध्धानतों पर विचार करना भक्ति लाब के लिए सहायक है पहले पढ़ना चाहिए और उसके बाद उसके उपर विचार करना चाहिए मनन करना चाहिए उसका जो मनन करना भक्ति लाब के लिए सहायक है स्वाध्याय साधना का एक विशेश प्रयोजनी अंग है साधना जो है भक्ति साधना वो ज्यान साधना वो जो भी हो उसका एक विशेश अंग क्या है स्वाध्याय स्वाध्याय मतलब क्या है इसका दो आर्थ होता है एक जो स्वव मतलब आत्मा आत्मे बारे में चिन्तन और अध्यान करना इसको भी सॉध्या कहते हैं और दूसरा आपने आप शास्त्र गृंथoston को पड़के ऊठ्यकर ऑध्यान दो तरीक है न, कोई एक गुरू के पास जाते हैं या पंडिजी के पास जाते हैं वहां उनके पास बैठकी शास्वा दिन करते हैं, नहीं तो इसे प्रवचन सुनते हैं, ये भी एक तरीका हुआ, उसके अलावा सिर्फ इससे नहीं होगा, हमें दीरे दीरे आपने पैर पर ख करने के लिए माता पिता हाथ पकड़के उसको चलाना सिखाते हैं, इसका मतलब यह नहीं सहरा जिवन ऐसे चलता रहेगा, किसी को हाथ पकड़के ऐसे चलेगा, नहीं, धीरे धीरे इस बच्चे को अपने पैर पर खड़े होना, अपने पैर पर चलना सीखना होगा, वैसे ह जो भक्त है, भक्त को भी स्माध्याई बहुत जरूरी है, इसका मतलब पहले-पहले समझे नहीं आता, इसलिए गुरु के द्वारा नहीं तो कोई प्रवचन करने उसके द्वारा उसको सीखने के लिए कोशिश करना चाहिए, लेकिन सारा जिवन वहां नहीं रहना, स्वामी इसके उपर बहुत जौर देते हैं। स्वामी विवेकन्द इसके उपर बहुत जौर देते हैं। It is very good to be born in a church, but not to die there. Church मतलब ये सब एक system है, वहाँ पर कोई आपको पाट पड़ाते हैं, आप उनकी साहे से पढ़ोगे, वहीं रहना नहीं है, आगे बढ़ना चाहिए, हमारे अपने पहर पर खड़े होना चाहिए, ये बहुत जरूरी है, और सामी जी ये भी कहते हैं, किंडर गार्डन में नहीं रहना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए, कभी-कभी ना, गुरु के पास जाते हैं, गुरु हमें ये करो उपासना करो कर लिया वस उसमें ही होगे अच्छी बात है मतलब ये करना नहीं असा नहीं लेकिन वहां नहीं रुकना चाहिए आगे बढ़ना होगा कैसे और भी भक्ति से करें और भी अच्चे ढंग से उपासना करें और दिरे-दिरे अपने सबी खाम भगवान को सम है ना अपने जीवन में हमारी जो कॉलिटी अफ लाइफ जो कैसे इंप्रोव से इसके बारे में प्रयात्त करना होगा तब भी आगे बढ़ना हो सकता है शुरामखण कहते हैं व्याकुल होना है ना धीरे-धीरे नहीं तो क्या होता है मतलब मैं कर रहा हूं तितना जो जब करता हूं सुबह करता हो शाब को करता हूं ना इसे सारा जीवंच चले जाता है लिकिन वहीं रहने से इसुएLYवन का उद्धिस सफ़ल नहीं होगा अच्छा जीवन बिताते हैं भगवान के बाक्ति हैसल कुछ है लेकिन हमारे जो अध्यात्मिक जीवन ने ुश्यात्मिक के साक्सात कर नहीं हुआ उसके लिए क्या करना चाहिए उसके लिए कोशिश करना है दीरी दीरी आगे पढ़ना पढ़ता है उसके लिए स्वात्याय का बहुत जरूरी है इसलिए पहले गुरु के पास जाओ, कोई पंडित जी के पास जाओ, शास्त्र गरत पड़ो, लेकिन वहाँ नहीं रहना, उसको बार बार अध्येन करना होगा, जैसे श्रामक्ष्ण वचरामृत, पहले पहले हम पढ़ते हैं, ठीक है स्वामी जी कोई प्रवचन किये हैं, औ उसके लिए हम प्रदिक्षा करते रहेंगे, नहीं, आपने आप पढ़ना शुरू करना होगा, और ये भी कैसे, जैसे नौवल पढ़ते ना वैसा नहीं है, एक पेज पढ़े, और उसके बाद उसके बारे में चिंतन करना चाहिए, माननी यानि मानन, ये बहुत जरूरी है जब हम कोई शास्त्रग्रत पहले पढ़ते हैं उस समय दिरे दिरे समझने के लिए कोशिश करते हुए, पढ़ते रहो किताब ठीक है, लिकिन जब दूसरे बार हम पढ़ेंगे, उसमें क्या होगा होना चाहिए, माननी यानि, हो सकता है कोई एक वाक्या, अपने अंदर का यह है ना उसको ट्रिगर कर सके, अपने अंदर जो है ना कई सारे डौट्स हमारे मन में रहते हैं, उसको एक वाक्या काफी है, हमारे ना उसमझ को ठीक से, उस चीज को ठीक समझने के लिए, लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, हमारे अंदर से एक प्रयत्न होगा हो, क्या है उसको मनन कहते है मनन का मतलब किया है जैसे बैटे हैं प्रावचन सुने अच्छा सवामी जी ने बहुत पुद्सुदर प्रावचन किया बस वहां तक हो गया उससे नहीं होगा कोई भी अच्छा लगा हो सकता है काई कोहीं यह करे उसको घर के बाद में उसकोद देखना पड़ेगा नहीं तो घर में जाकर बैट के क्या Bee उसके बारे में चिंतन करना नहीं तो यह किताब पढ़ाएं शास्तर ग्रंत पढ़ते हैं उसको पढ़ने के बाद उसके उपर चिंतन करना स्वामी तुरियानद्जे महाराज बड़े विदानती थे श्रामक्ष्ण के भब्द और श्रामक्ष्ण के शिश्य थे वो तपस्या करने के लिए जाते थे क्या तपस्या है उनका कोई एक भगवद गीता का श्लोक हो या उपनिशित का श्लोक हो उसको लेके सारा दिन उसी के उपर चिंतन करते थे सारा दिन उसी के ओपर ध्यान करते थे निरिध्यासन श्रवन मनन निरिध्यासन पहले उसको पढ़ना या सुनने के बार उसको मनन करना और उसके बाद उपर ध्यान करना पड़े पंडित थे पड़े ज्यानित थे स्वामितुर्यान जिमाराश वो कहां से मिला उनको ग्यान जो उन्होंने अपने गूरु से पाया वो तो ठीक है लेकिन उसी के साथ साथ उनने तपस्या की तपस्या क्या थी एक उपनिशत कश्लोक एक भगवद गीता कश्लोक पड़ लिया सुबा सारा दिन बैटके उसी के उपर है ना मनन और ध्यान करते थे निरिद्यास भक्तिशास्त्रानी मननी यानी उससे क्या होता है ना धीरे धीरे हमारे सोच में क्लारीटी उफ झो बोलते हैं ईक्लारीटी चाहिए हमारे जिवां में जो भी करते सब्स्ट्राइब करो है कि इन या शास्त्र को अध्यासन करो करने के बाद उसके उपर मनन करना चाहिए बहुत जरूरी है मनन करना यह बात कहीं न कहीं हम भूल जाते हैं जो मनन करने का जो जरूरत जो है और उसके बाद निरिध्यासन उसके अगले स्टेप क्या है निरिध्यासन उसके उपर ध्यान करना यह जो जरूरी है इसको हम भूल जा पढ़ते हैं इसलिए कई कई लोग होते हैं जो किताब पढ़ते हैं एक पेश पढ़ने के बाद उसको बंद करके आँखें बंद करके क्या पढ़ा हो मैंने उसको ग्रहन करने में पोशिश करते ग्रहन करना उसको स्विकार करना अपने मन में जैसे रेकॉर्ड हो मैंने क्या समझा जो भी मैं पढ़ा हो क्या समझा हो मैं उससे जब ये करेंगे तब भी ये यानत रहेगा नहीं तो क्या होता है ना आशकल हम जानते हैं मतलब बहुत सारे विजारती यहां पर नीचे हौल है वहां पर आके बच्चे पढ़ते हैं किस के लिए पढ़ते हैं वो कोई कॉम्पेटिटिव एक्जाम के लिए पढ़ते हैं उसके लिए सुबह से शाम तक पढ़ाई करते रहें कभी कभी दो साल तीन साल है ना कोई कॉम्पेटर एक्जाम ने लिए पढ़ते ही रहें और मजा की बात ये क्या है आपको पता है जो एक बार वो कोशिश किया मतलब तैयारी किया एक एक्जाम में मतलब वो तो मतलब क्लियर नहीं कर पाया फिर अगले इसमें फिर पहले से शुरू करते हैं उसको जितना पढ़े हैं सारा साल और तीसरे बार उसी उसी को फिर पढ़ते हैं क्यों वह इसा करना पढ़ता है क्योंकि वहां सिर्फ है ना जो किताब में है उसको यहां पर है ना रखने के लिए कोशिश करते हैं आपने मेमराइज करने के लिए कोशिश करते हैं उसका मनन करने उसका अर्थ क्या है क्यों ऐसे होता है यदि ऐसे करें जब कोई एक सब्जेक्ट पढ़ोगे पढ़ने के वलसी मनन करने के लिए कोशिश करोगे सब्जेक्ट नौलेज अपना होगा तब पूरा पढ़ने का जुरूरत नहीं पढ़ता है सिर्फ आपको रुवाइज कर सेकेंड बार जब आप दूसरी बार पढ़ोंगे सिर्फ रुवाइज करना पढ़ता है पहले बार यादे टीक से पढ़े और उसको मनन करने के लिए कोशिश करे इसलिए नारजी कहते है उसको मनन करो मनन करो मनन करो बहुत जरूरी है इसलिए ये बात है ना और उसके बात कहते है भक्ति में वृत्धी के लिए साधुम्न के संगती शास्त्र पाठ सत्चर्चा पूजा आदि कर्म अवश्य करणी है उसमें क्या है बक्ति में वृत्धी के लिए साधु संग तदुदबोध का कर्म सत्चर्चा और उसके बाद शास्त्र पाठ और सत्चर्चा सत्ची कहरे भगवान के बारे में चर्चा पूजा आदि कर्म अवश्य करणी है श्री रामक्ष्ण कहते थे अरे मैंने कितना सुना है श्री रामक्ष्ण तो ज़्यादा शास्त्र पड़े नहीं इसका मतलब यह ने उसका शास्त्र क्या नहीं था इसा नहीं वो है ना वो कमारपकुर जुनका जो गाउँ था वहां पे एक रास्ता जाता था जाना गंगा सागर जाने के लिए गंगा सागर मतलब गंगा जी जो सागर में संगम होती है ना वो संगम वहां उसके दर्शन के लिए वास्तान करने के लिए दूर दूर से साधों लोग आते थे वो जाके उनके सेवा करते थे ये बालक छोटे से बालक उनके सेवा करते थे और वो लोग जो शास्त्र चर्चा करते थे न उसको सुनते थे और जहां भी भागवत श्रावण हो रामायन का पाठ हो चाहके वहाँ बेढ़ते थे सुनते थे शुरामक्ष्ण क्या कहते हैं अरे मैंने कितना सुना है और शुरामक्ष्ण भक्तों को कह रहे हैं जब अकेले रहना तब शीमत भागवत यहां चेतनी चरितामरत यह सब पढ़ना भागवत भक्ती ग्रंथ है उसमें सब कुछ है ज्यान भक्ती सब कुछ है चेतनी चरितामरत है अवरेक किताब श्री रामक्ष्ण कहते थे वो रामायन उसको भी पढ़ना श्री रामक्ष्ण कहते थे रामायन इसलिए यह ग्रंथ जो है भक्ती ग्रंथ जो है उसको पढ़ो नारज जी भी यह की कह रहे हैं। उसको पढ़ने का तरीका क्या है? सिर्फ पढ़ते जाना नहीं है। उसमें क्या कहना चाहते हैं? उसको उसके ऊपर तोड़ा मनन करना चाहिए और ध्यान करना चाहिए। तब उसका सार हमारे अंदर बैटता है। और नारज जी और एक जगह में इसी बात को इसी नारजवग्षूत्र में ये बात कहते हैं भावतु निश्चेदाध्यादूर्ध्वम शास्त्ररक्षणम जो अनन्य भक्ति होने के बाद भी शास्त्ररक्षण के लिए शास्त्र का अध्येन करना होगा शास्त्र का अध्येन करना होगा और उसका अनुसरण करना होगा शास्त्र का अध्येन करना होगा उसका अनुसरण करना होगा शास्त्र में जो भी बताया है उसको अनुसरण करना होगा ये भक्ति पाने के बाद में और भगवत गीता में श्री कृष्णी ये कहते हमें तस्मात शास्त्रम प्रमाणम ते कार्या कार्य व्यवस्त तो ग्यात्वा शास्त्र विधानों तम कर्मकर्त्मिहारसी भक्ति शास्त्रानी मननी यानी तर उत्वोधक कर्मानी करनी यानी यानी ये बात को कहते हुए यहां क्या के रहे हैं तस्मात शास्त्रम प्रमाणम ते का जात्वा शास्त्र विधान उक्त्म शास्त्र का ये विधान को जानना होगा, कैसे जानोगे? ये भगवदगीता है, ये रामायण है, है ना? भगवान के पास एक अच्छा जगा बना के रोज फूल उसे चड़ा के जानोगे? नहीं उसका अध्येन करना होगा सिर्फ हमारे हैना मंदिर में उसको रखके पूजा करने से नहीं होगा उसी के साथ-साथ क्या करना होगा उसको अध्येन करना होगा तभी उसका ज्यान हमें मिल सकता है उसका ज्ञान जो है वो हमें मिल सकता है उसका अध्येन करना ये बहुत ज़र रहे इसलिए यहां क्या कहते है श्री कृष्ण क्या कहते है तस्म्यात्वा शास्त्र विधान उप्तप शास्त्र में जो बताया गया है विधान जो है उसको जानकर कर्म कर्तु मिहारहसी उसके अनुसार उसके अनुगुन अपने खर्म करो जो भी आप कर्म करोगे शास्त्र के विधी अनुसार करो उसको अनुगु अनुरूम से करो और कैसे जानते हैं जात्वा शास्त्र विधानोक्तम शास्त तुम्हारा प्रमाण है इसलिए देखिए मतलब शास्तर का अध्यान करना कितना हमें महत्तो पोरण है आशिकल का जमाने में जो हम है ना पड़े लिके लोग बार बार मैं कहरा हूँ यह बात पड़े लिके लोग जिसको हम कहते हैं उसको मतलब सिर्फ अपने आफिस में जाके अपने जो यह भी है मतलब जो भी उनका काम जो है अकॉंट के डिपार्टमेंट पे होने से उसमें फिर अलग-अलग यह है विभाग है उसमें आडिटिंग होता है और उसमें फाइनाशियल मैनेजमेंट होता है उसमें कोई एक है कोई एक संदिक्ता आता है हमारे मन में आपने जीवन में ऐसे संदिक्ता हो इसका असमर्थ है ऑपने पर लेकिन कतने कारण लेके अपने जी शास्त्र का जिह नहीं करते हैं ना भढालिक करो यतना भी एक्जामेनेशन पास करना चाहते हो करो इसका मतलब यह नहीं है अमारा शास्त्र को पढ़ना बंद कर दो कहां पर है कि सिर्फ आप एक पड़े लिखें लोग मतलब क्या हुआ आप पड़ा लिखा का मतलब क्या है कोई एक स्किल डेवलप करना कोई इस गिजने करने के लिए एक डाक्टर होके को कुछ भी प्प्रेशिट को ट्रीट करना या एंजिनियर को कैसे देखबाल करना होगा है ना उसके बार हमारे जी जीवन में परिवार में जो और लोग है उनसे कैसे ये करना विवार करना होगा और जब कोई ये कहना प्रॉपरिटी का जो ये डिविजन का ये बात आती है तब कैसे डिसिशन लेना पता नहीं हमें पता नहीं हमें क् सिर्फ जौब के लिए लेकिन सिर्फ जौब से अपने जीवन नहीं चलता है पैसे जीवन नहीं चलता है उसी के साथ साथ उस पैसे को कैसे उप्योग करना चाहिए और उससे कैसे हम आनन से रहे हमारे परिवार के लोग भी आनन से रहे यह सब कहां से पता चलता है शास्त्रम प्रमाणम्ते शास्त्र को प्रमाण मानके जाना है इसलिए नारज जी आस पस्तूप से कहते हैं भक्ति शास्त्राणि मननी यानी जो साइन्स अफ भक्ति जो है उसको मनन करो भक्त के लिए बता रहे हैं यहां पर भक्ति शास्त्राणि मननी यानी यहां पर भी यह कह रहे हैं दोनों का बैलनस क्या करना क्या नहीं करना की लोग होते हैं बहुत सपष्ट ये उसके मन में रहता है बहुत सपीत से क्या करना क्या नहीं करते हैं और इंगत्रों क्या होते हैं मेरे क को मतलब अधाइन से तोड़ा पईसे ममाली आधो इसलिए मएक को को अब जब relationship और उसके और को यह पॉजह लोग क्या चेहां करते हैं अरे फैसा तो खमा सकते हैं आधेuses कमा सकते हैं रिलेशिप फिर आएगा कहा सिद्सक्षाय कि जीवन में जीवन में एसे उसे लिख की समदित इसमें भीस्षीशन लेने मिए असrånवारत हो जाते गलत पीकर गने जाते हैं फिर आनंद पाने के लिए धर्म मार को रहना जा जाना वो बहुत दूर की बात है बहुत दूर की बात हमारे धर्म जिवन मतलब क्या है जब भी कोई एक विशेश दिन हुआ मंदिर में जाओ भगवान के पूजा करके आओ पूल पल और चड़ा के मिठाई चड़ा क्या बस हो गए हम दार्मिक बन गए इससे नहीं चलेगा जब भगवत गीता है भगवत गीता में भगवान यह बोलते हैं योगस्ता कुरुकर्माणी भवान के चरण कमलों अपने मनस को समर्पित करके अपने कर्म करो यह बात सब हर एक चीज है वहाँ जीवान में कैसा जाना कैसे हागे बटना यह सब स्पस्ट्रूप से हैं जब उसको अध्यान करेंगे उसको मनन करेंगे तब कैसे जीवन बिताना यह बात हमें समझ में आता है इसलिए ऐसे शांस्त्र का अध्येन करो और क्यों ऐसे करना शांस्त्र का अध्येन करना क्योंकि भगवत की ता मिश्रिक्स पस्टूप से बताते हैं यद्यद हाचारत श्रेष्ट तत्त देव इतरोज रहा सयत प्रमाणम कुर्थे लोग का स्थदन वर्त दे श्रेष्ट पुर्षिक जैसे आचरन करते हैं वहीसे ही आउर सभी लोग उसका अनुसरन करते हैं कि शफ़ पुर्ष को आचरण बड़े समाज में बड़े लोग हैं जो भी करते हैं उसको दूसरे लोग क्या कहते हैं उसको एक प्रमाण मानते हैं सयद प्रमाण हम कुरते लोग कस तदन वरतते वो जो भी करेंगे लोगों के लिए वो एक प्रमाण हुआ वैसे ही हम भी जीवन बिताएंगे जब यह करते हैं जैसे डाक्टर एपीज अबदिल कलाम थे हम जब भी मतलब देश चेवा की बात आत हैं क्यों उन्होंने प्रियारिटी क्या रखा अपने जीवन में देश को प्रियारिटी रखा समाज को प्रियारिटी रखा और उसके बाद अपना हना स्वार्थ जो हैं बात में सोचते थे पहले देश को और समाज को परे में सोचते थे क्यों श्रेष्ट पूरुष्ट है इसमाज में जो भी बड़े हैं उनका आचरण जो है उसको देखके दूसरे लोग उसका आचरण करते हैं कैसे पता चलता है उनके जीवन पड़ते हैं वो जो भी बता हैं उसको ही शांस्त कहते हैं जैसे भगवान श्री कृष्ण ने श्री कृष्ण ने देखिए उनके आपक दूरा गए कंस तो बड़े कुरूर राजा था और उनके मामा थे श्रीकृष्णजी के मामा थे साउनिक career अद्धिकार लेकिन ने क्या किया उग्र से वहाँ भी기로ए हत्या कर देगा राज सिम्हासन उसका होगा अधिकार उसका होगा लेकिन क्रिष्ण ने क्या किया उग्र सेन को वहां बिटाया वो ग्रसेन को हाँ बिटाए है क्यों यह मेरा सिम्हासन नहीं है यह आपका है उसका अधिकारी आप हो आप ही थे पहले आपको कम से इसा निकाल के वो बैटे थे इसलिए अपको यह करने के बाद किसको जाएगा आपको जाएगा देखिए निस्वारत उनके जीवन ता अध् करते हैं अधिक है और मांते हैं उनको इसका रंच से इसका आचरन देखियं तत्त देव इतरो जणाहां और उसका अनसरन करेंगे और सभी लोग उसका अनसरन करेंगे सयदוח कुरूत तक देखिए श्री राम जींड़े उनके पिताजी श्री राम जे को सीधे अपने अपने आप नहीं बताए थे तुम वनवास चले जाओ भरत को सिम्हासर मिले उन्हें नहीं बताया लेकिन कई की बताई उनको मैंने इस वाफर को मैं मांगा और देखो तुमारे पिताजी देने के लिए तयार नहीं अब तुम पिरमारे पिताजी का वाक्य परिपालन करो श्री रामजी ने क्या बताया पिताजी से पूछा क्या पिताजी आपने इसे बताया पूछा क्या नहीं उनका जो बात जो है जो भी उन्होंने वचन दिया है उसका वचन जैसे पिताजी का सिम्हासन लेने के लिए मैं तयार हूं तो इसे पिताजी का वचन भी निभाने के लिए मेरे को तैयार होना चाहिए ना जो अच्छा मिला वो ले लिया और बुरा मिला वो मेरा नहीं है इसा तो नहीं चलेगा मैं जब मेरा पिताजी जो है उनका सत्य को ये निभाना होगा सत्य वाक्य को निभाना होगा श्रीरामजी को निंदा नहीं करते थे निंदा करने वाले क्यों थे क्योंकि समाज बोल सकता थे ना क्योंकि वह तो पिता जी तो नहीं चाते थे कर सकते थे लेकिन देखिए उसको निभाने के लिए 14 साल वनवास चले गए इसलिए यह सब हमेना याद रखना होगा उनका जब श्री राम जी का याद बात याद करते हैं तब यह भी सोचना होगा में उनके जीवन क्या है आचरण उनके आचरण कैसा है यह आचरण देखके सयद प्रमानम पुरते लोकस्त दनुवर्तते कैसा पता चलेगा श्री राम जी पड़े तो तब भी पता चलता है जब श्री महाद जी आवाएन पड़ेंगे और इसके बाद में उसके बारे में सोचेंगे तब यह पता चलता है इसलिए भक्तिशास्त्राणि मनननी यानी तो इसे ही अपने जीवन में करने के लिए कोशिश करो आचरण करने के लिए कोशिश करो और यह शास्त्र इसका मानन करने के लिए और भी एक कारण है और एक कारण क्या है देखिए जो मन जो है जो भक्त भक्ति भगवान के भक्ति पाना चाहते है मतलब यह भक्ती बढ़ावा उसमें लाना चाहते हैं समकर कोशिश करते हैं इसका मतलब यह नहीं भगवान के नाम लेना शुरू किया उनका जो पीछा वाला समस्कार जो है प्रारब तो समस्कार वो चला गए इसे मत समझे उसका प्रभाव रहता है उसका प्रभाव रहता है इसलिए जब भक्त देखिए क्या सारा दिन भगवान के नाम करते रहेंगे कुछ ना कुछ है ना हमारे जीवन में सिर्फ भगवान के नाम करते नहीं रह सकते अभी भी जो शुरू किया है भक्ति मार्ग को ना भगवान के जब करना भी बंतर दीक्षा लेगे उसके बाद जब करना शुरू करेंगे सुबह शाम बैटके जब करते हैं इसका मतलब सारा दिन तो नहीं खाली समय बहुत सारे मिलते हैं बीच बीच में जहां पर हम कोई मतलब काम भी नहीं है ऐसे बैटे रहें अच्छा हम कहते हैं रिलाक्सेशन ही सब कहते हैं इन्हापको पता है समझ्य क्या आपको पता है सच मुझ भक्त यह समझ में जादा समय नहीं लगता उनको उसी समय हमारे पूरो समस्कार जो है समस्कार वश हमारे जो घरत समस्कार जो है वो आगे आना शुरू कर लेते हैं हमारे सुप्त मन में जो बैटे हैं वो जागर्थ होने लगते हैं गलत सोचाना शुरू करता है इसलिए इंग्लिश में कहते हैं यम्टी माइंड इल्स डेविल्स वर्क्शॉप जब मन को खाली रखोगे सबी दुनिया में जितना बुरा सोचे वो हमारे मन में आ जाएगा इस से निपटने के लिए एक मार्ग क्या है भक्ति शास्त्रानी मननी यानी उसको पड़ो एक रोटिन बनाओ जब भी तुम्हें पता चलता है मने तो समय मिला उस समय बैटके थोड़ा भगवान के वाक्यों को उनके जीवन के लीला ये सब पढ़ने की कोशिश करो और उस शास्त्रानी मननी यानी इसलिए शास्त्र को पढ़ना इसमें एक यह है शास्त्र में हमें इसके बारे में यह कहते हैं आसुप्ते राम्रते का आलम नए द्वेदांत चंतया दद्यन्न अवसरक किंचित कामा दीना मनागपी जब हम कुछ काम नहीं करके बैटते हैं उस समय काम क्रोध लोग यह सब ऊपर आने केलिए कोशिश करते हैं इसलिए क्या करना होगा चिंतन करो भगवान के चिंतन करो वेदानत चिंतन करो चिंतन करते रहो लेकिन तो सबसमें नहीं आती वोचिंतन Kayse होगा इसलिए पीच में भक्ति शास्त्रों को पढ़ो, अध्यान करो और उसका मानन करो, मानन करने से ऐसे ही जो बीच-बीच में जो ग्याप मिलता है जहां पर हमारे पूरो समस्कार जो जग उड़ता है, उसको बहुत अहल तक हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं, इसलिए भी भक्ति शास्त्र का मानन करना अध्यान करना बहुत जरूरी है शास्त्रों को अध्यान करना मानन करना बहुत जरूरी है नहीं तो क्या होता है empty mind is devil's workshop और उपनिशत में अवर एक बात कहते हैं शिश्य गुरु ग्रह में है न वो कितने साल दस बारा साल रहते थे अध्यान करके और वापिस जाने के बाद एक कॉनोकेशन है ना इस पीच होता था गुरू का उसमें उसको क्या बोलते हैं आप जब तरितरी उपनिशत पड़ेंगे वहाँ पर आचार्य उपदेश एक चाप्टर होता है आचार्य का उपदे शिश्य जो अब ता अध्यान पूरा करके जा रहा है जा रहा है अभी और अपने यह ग्रहस्त जीवन को प्रवेश करेगा वृत्ति जीवन का प्रवेश करेगा तब उनको एक उपड़ेश देते हैं बहुत सारे मात्र दियो अपित्र दियो आचारी यह सब उपदेश देते हैं देने एक साथ साथ यह कहते हैं स्वाध्याय प्रवचना अभ्यामन प्रमारितव्यम स्वाध्याय अध्येन करना अभी तक गुरु ग्रह में तुमने जो भी शिक्षादी हमने तो गुरु दे दिया इसका मतलब यह नहीं आजकल जैसे होता है जैसे ही उसको डिग्री मिल गया और किताब सब फेक दिया उसके और सब्जेक्ट से कोई सब्बंद नहीं क्योंकि वह जाब मिल गया बस हो गया लेकिन अइसा नहीं घाचारी क्या कहते हैं तुम्हें यह जो ग्रंत जो है तुम्हारे जीवन के सब्बंद भी है शास्त्र करते तेना उसका अध्यें कर स्वाध्यय और प्रवचन है ना इसको दूसरे लोह को पता न वहीं आ भी एकिया है इसको ना प्रमरित व्यम् कभी इसको बंद मत करो स्वाध्याय और प्रवचन करते रहो यह जो है शिश्य को गुरू ने आधेश देते हैं यहाँ आधेश देते हैं स्वाध्याय करना होगा तो मतलब यहाँ जो बढ़ाई किया तुमने उसके घर में जाने के बाद उसी का भी जारी रखो तुम्हारे ग्रास्त जीवन का जो जर्म ये करतवी जो उसको करते हुए उसी के साथ साथ ये अध्यान भी शास्त्रा अध्यान भी जारी रखो जीवन में ये बहुत जरूरी बताते थे और ये जो भागवत में बहुत एक सुन्दर ये बाते कहते हैं जहांपे गोपियों का एक यह गोपि कागीत कहते हैं उसको और उसमें यह क्या कहते हैं ना वो एक स्लोक है वो यह कहते हैं तवकथाम्रितम तप्तजीवनम कविभीरीडितम कलमशापहम श्रवणमंगलम श्रीमदाततम भुविव्रुनंतिये भूरिजाजनाहा वहां गोपियां श्रीकृष्ण को यह बात कहते हैं तवकथाम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम्रितम् समसार जीवन में जब है ना रहते हैं ना अलग अलग तरीके का कजणायों को सामना करना पड़ता है दुख का भोगना पड़ता है ये सब ताप से जो तप्त हुई है उन लोगों के लिए तुमारे वाकि जो अम्रत जैसा है अम्रत जैसा है मतलब इससे निपटने के लिए तुमारे वाणियों को सुनना होगा तवकत हाम्रतम तपत जीवनम कवी भी रीडितम कवी मतलब जो योगी रिशी मुनी ये सब भी उसका प्रशमसा की है उसका पूजा की है खलमशा पहम इससे क्या होता है मन के कलमश का नाश होता है मन के कलमश का नाश होता है कलमश मतलब हमारे जो भी है पुराना हमारे समस्कार जो है वो जो है उसका नाश होता है ये करने से भगवान के वाक्यों को श्रवण करने से कलमशा पहम और उसके बाद श्रवण मंगलम सुनने के लिए बहुत सुन्दर है मतलब आउर भी सुनना सुनते रेना ऐसा लगता है श्रीमदात अतम और उसका परिणाम जो है बहुत व्यापक है व्यापक क्यों है वो हमें आपके भक्ती के मार्ग में जाने के लिए प्रेरित करते हैं और गलत काम करने से हमें रोकते हैं इसका व्यापप कितना है देखिए मतलब जीवन में हमारे जीवन गलत काम करने से हमें रोकते हैं और सही मार्ख में भक्ती जीवन में मार्ख में जाने के लिए आगे जाने के ले जाते हैं भुवी गृनंतिये भूरी जाजना हां इसलिए इसमें दुनिया में लोग उसको स्वीकार करते हैं उनको स्वीकार करना चाहिए भगवान के इन वाक्यों को इसलिए यहां विशेश करके जो क्या कहते हैं कलमशापहम हमारे जो कलमश को दूर करते हैं कलमश को नाश करते हैं ये बहुत मुख्य रूप से हमें समझना चाहिए नारजी कहते हैं भक्ति शास्त्राने मनने यानी तद बोधक कर्माने करनी यानी भक्ति को बढ़ावा देने कर्म वो क्या है एक शास्त्रा धेन हुआ और सत्संग हुआ ये सब के बारे में चर्चा की और उसके बाद जब ज श्मरण मतल्ब सब समय जब नहीं कर पाएंगे भगवान के के स्मरण कर सकते और कीरतन ख़वान के Karma करते हैं उससे भी बगति को बढ़ावा देता है और पूजह अर्चना घिस सेुन यहाँ पर बहुत सारे भक्त अपने जीवन बिताये हैं, भगवान के स्परण किये हैं, भगवान के साक्षात कर किये हैं, कितने मतलब वहाँ एक वाइब्रेशन होता है वहाँ पे, वहाँ जाने से हमारे अंदर भी भक्ती जागता है और भक्ती का वर्धन होता है, भक्ती व मृद्धियों ऐसे कर्मों का हमें करते रहना चाहिए और उसी के साथ-साथ आजकल हमें यह भी है ना शिवग्यान जीव सेवा अपने एक अर्थवी जो भी करते हो हर एक के अंदर भगवान बैटे हैं भगवान के वास है हर एक के अंदर इश्वर बैटे हैं जब किसी को कु करना भगवान ही इस पूजा का स्विकार करने भगवान की पूजा है और भगवान इस पूजा का स्विकार करने इस भाव से जो करना इसी से भी भक्ति के उर्द्धि होता है तो बोधा का कर्मार्य करनी यानि जो भक्ति को वर्धन करेगा ऐसे कर्म को हमें करते रहना चाह पास्त्रों को मनन करना होगा, उसको पढ़ना होगा और इसके बाद मनन करना होगा, निरिद्यासन उसके उपर ध्यान करना होगा, तद उद्बोध का भक्ति को जो हमें बढ़ावा देता है हमारे अंदर, ऐसे कर्मों को करना चाहिए, तब उससे क्या होता है, भक्ति को बढ उम्तच्सत श्री रामकृष्णारु पनमस्तू